आजकल फोन लेना भी एक कला हो गया है। पहले तो ऐसा लगता सब कुछ अच्छा अच्छा है, लेकिन जब घर फोन लेके आ जाओ ऐसा लगता भैया ये क्या हो गया है। यदि आपका बजट है पच्चीस हजार रुपए, मैं आपको सात ऐसे फोन बताऊंगा जो आप मेरे हिसाब से बाय कर सकते हैं। हर एक फोन में प्रोज होते हैं, कॉन्स होते हैं, सबके बारे में डिटेल से बात करेंगे। बस यार आप लोग एक चीज तसल्ली से कर दीजिएगा, जो है बहुत सारा लाइक, बहुत सारा शेयर। चैनल में पहली बार पधारे हो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। सबसे पहला जो फोन है यह है मोटो का एस थर्टी। देखिए ये फोन नया वाला तो है नहीं, बहुत पहले लॉन्च हुआ था। यहां पर जो प्रोसेसर है उसे मैं लल्लन टॉप कह सकता हूं। स्नैपड्रैगन का seven seventy eight G plus same processor Nothing phone one में भी मिला है। आगे की तरफ एक सौ चौवालीस हर्ट्ज का ओलेड डिस्प्ले मिलता है, H D R ten plus भी है। डिस्प्ले काफी बिंदास है, ब्राइट है, धूप वूप में लेके जाएंगे आपको दिक्कत नहीं होने वाली है। और साथ में फोन का जो वेट है ये है एक सौ पचपन ग्राम, हल्का फुल्का वाला फोन है। पीछे की तरफ जो मेन सेंसर है वो है पचास मेगापिक्सल का, अल्ट्रा वाइड वाला भी आपको सेंसर देखने को मिल जाता है, ओ I S भी है। मोटो के जितने पुराने वाले फोन होते हैं उनका जो कैमरा होता है वो एवरेज सा ही लगता है। थोड़ी सी छोटी वाली बैटरी है चार हजार बीस एम एच की, हो सकता है आपको दिन भर में दो बार चार्ज करना पड़े। बॉक्स के अंदर चार्जर भी कम वॉट का है, केवल और केवल है तैंतीस वॉट का, लेकिन एक भी इधर उधर वाली एप्लीकेशन नहीं है, बिल्कुल स्वच्छ यू आई है। ये रहे इसके प्रोज एंड कॉन्स। यदि आपका बजट अलाउ करता है मोटो का एच फोर्टी इससे बहुत ही अच्छा वाला डिवाइस है, लेकिन इससे महंगा भी है। अब बात करते हैं छठवें नंबर के फोन की, और यहां पर है Redmi Note twelve Pro। देखिए एक फोन मैंने पहले भी कवर किया था जो है Redmi का K fifty आई। वहां पर जो प्रोसेसर है वो है MediaTek Dimensity eight one double zero, मतलब परफॉर्मेंस के हिसाब से Redmi के Note twelve Pro से काफी कमाल का है। अब आ जाते हैं Redmi के Note twelve Pro में। यहां पर जो डिस्प्ले है ये एक सौ बीस हर्ट्ज का एमोलेड वाला, धूप वूप में डिस्प्ले को देखेंगे आपको दिक्कत नहीं होने वाली है। H D R ten plus Dolby Atmos भी आपको मिल रहा है, डॉल्बी विजन के साथ। स्पीकर भी काफी बिंदास है, और जो I R blaster होता है ना वो भी आपको इस फोन में मिल जाता है। बैक की तरफ पचास मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा है, अल्ट्रा वाइड वाला भी सेंसर है, ओ I S भी है, लेकिन फोटो यार आपको डिसेंट लग सकती है, ना बहुत ज्यादा अच्छी ना बहुत ज्यादा खराब। बहुत ही बड़ी वाली बैटरी है पांच हजार एम एच की। बॉक्स के अंदर चार्जर को नहीं गोल किया गया है सड़सठ वॉट का। और ये जो प्रोसेसर है वो है MediaTek Dimensity one zero eight zero. ये जो प्रोसेसर है इसे मैं स्टेबल कह सकता हूं, थोड़े से फोनों में आ चुका है। जैसे Realme का टेन Pro Plus, Infinix का एक फोन था वहां पर भी यही वाला प्रोसेसर था, और इन्हीं का Redmi Note twelve Pro Plus में भी यही वाला प्रोसेसर है। तो प्रोसेसर अच्छा है, गेम वेम खेलने में आपको दिक्कत नहीं होने वाली है। तो जी Redmi की तरफ से मैंने आपको दो फोन बता दिए, एक है Redmi का K fifty आई और उसके जो प्रोज एंड कॉन्स है एक बार आप देख लीजिए, और जो अभी मैं बात कर रहा हूं Redmi का Note twelve Pro, यहां पर क्या अच्छा है क्या बुरा है ये भी आप पढ़ लीजिए। अब चलते फिफ्थ नंबर के फोन की तरफ, और यहां पर है लावा अग्नि टू।
यार बीस हजार रुपए में ये जब फोन था तब मैं कह सकता था काफी कमाल का है, लेकिन अब तो इस फोन का जो प्राइस है वो बढ़ चुका है। यहाँ पर अपडेट भी नया वाला आ चुका है, थोड़े से बग्स फिक्स हुए हैं और एक कमाल की बात यह है अब आप कॉल को भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। देखो जी, लावा वालों ने डिजाइन में तो अच्छा काम किया है, थोड़ा सा डिस्प्ले बड़ा वाला है, लेकिन वन ट्वेंटी हर्ट्ज का एमोलेड है। आउटडोर की जो विजिबिलिटी है ये ठीक है, थोड़े से यार बग्स आपको कभी कभी डिस्प्ले में देखने को मिल सकते हैं। और यहां पर कलर को भी बहुत ज्यादा बूस्ट कर दिया जाता है। आप पिंक देख रहे हैं, हो सकता है यार आपको डिस्प्ले में देखने में लग जाए लाल। बैक में ग्लास दिया गया है, प्लास्टिक की बॉडी नहीं है। फोन का जो वेट है ये बहुत ज्यादा भी नहीं है, बहुत ज्यादा कम भी नहीं है। बैक का जो मेन सेंसर है वो है पचास मेगापिक्सल का। फाइव जी के चक्कर में अल्ट्रा वाइड वाले सेंसर को नहीं हटाया गया है। और यहां पर जो फोटो है ये आपको लल्लन टॉप तब लगेगी जब आप बूस्टेड वाली फोटो पसंद करते हैं, थोड़ी सी ज्यादा वार्म है। मैं आपको फोटो दिखा देता हूं, इसका जो डिटेल रिव्यू है वो भी मेरे चैनल में आ चुका है। यहां पर जो प्रोसेसर है वो है MediaTek Dimensity seven zero five zero. ये प्रोसेसर अच्छा वाला है, गेम खेलते समय आपको दिक्कत नहीं होने वाली है। चार हजार सात सौ एम एच की बैटरी है, छाछठ वाट का जो चार्जर है वो थोड़ा सा मन मर्जी वाला है, हो सकता है एक घंटे का टाइम लग जाए। और एक भी इधर उधर वाली एप्लीकेशन नहीं है, बिल्कुल स्वच्छ यू आई है, मतलब ऐड नहीं है, ब्लोटवेयर नहीं है। आप बिंदास लावा का फोन यूज कर सकते हैं यदि आपको इंडियन ब्रांड का फोन लेना है। मैं आपको प्रोज एंड कॉन्स भी दिखा देता हूं, आपको अच्छी तरीके से समझ में आएगा लावा का अग्नि टू किनके लिए है। अब चलते फोर्थ नंबर के फोन की तरफ और वहां पर है Realme G T Neo three T। ये फोन यार तीस हजार रुपए के आसपास लॉन्च हुआ था, अब तो सस्ते रेट में देखने को मिल जाता है। यहां पर जो प्रोसेसर है वो है मीडियाटेक का नहीं, स्नैपड्रैगन का एट सेवेंटी। मेरे हिसाब से पच्चीस हजार रुपए के ब्रैकेट में बहुत ही पावरफुल, बहुत ही कमाल का, बहुत ही लल्लन टॉप प्रोसेसर है। मतलब आपको गेम अब खेलना है, इस प्रोसेसर में आपको जरा सा भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। आगे की तरफ ई फोर वाला वन ट्वेंटी हर्ट्ज का एमोलेड डिस्प्ले मिलता है। आउटडोर की जो विजिबिलिटी है ये है तेरह सौ निट्स की। डिस्प्ले में आप कोई भी कमी नहीं निकाल सकते। बैक का जो डिजाइन है ये आपको कमाल का लगेगा, लेकिन पॉलीकार्बोनेट ही है। पीछे की तरफ चौसठ मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा मिल जाता है। फोटो आपको अच्छी लग सकती है, लेकिन बूस्टेड है, बट यार शार्प है, देखने में आपको कमाल की लगेगी। बैटरी में कोई भी कमी नहीं है, बिंदास एक दिन चल जाएगी। बॉक्स के अंदर अस्सी वॉट का चार्जर है जो आपके फोन को फटाफट चार्ज कर देगा। यू आई भी यार आपको ठीक लगेगा। क्या प्रोज है क्या कॉन्स है, एक बार आप देखिए, आपको अच्छी तरीके से समझ में आएगा। थर्ड नंबर में भी Realme का ही फोन है, Realme का इलेवन Pro, जो अभी कुछ दिन पहले ही हाल फिलहाल लॉन्च हुआ है और इसका भी कंपैरिजन वीडियो मेरे चैनल में आ चुका है लावा अग्नि टू के साथ। लेकिन लावा अग्नि टू में जो प्रोसेसर है और जो इस फोन में प्रोसेसर है वो बिल्कुल जुड़वा वाले हैं, मतलब बिल्कुल सेम है MediaTek Dimensity seven zero five zero. पहले भी कहा था, फिर से कहूंगा, अच्छा वाला प्रोसेसर है, स्टेबल भी है और फोन में कोई भी हीटिंग इशू देखने को नहीं मिलती है। बैक में सौ मेगापिक्सल का मेन सेंसर मिलता है। फोटो मैं आपको दिखा देता हूं, फोटो आपको कमाल की लगेगी, लेकिन कोई भी अल्ट्रा वाइड वाला सेंसर नहीं है। फोन का जो हाई लाइटिंग वाला फीचर है वो है डिस्प्ले और डिजाइन। भाई पीछे की तरफ वेगन लेदर मिल रहा है, बिना बैक कवर के भी फोन को यूज कर सकते हैं। फोन का जो वेट है ये भी बहुत ज्यादा नहीं है। वन ट्वेंटी हर्ट्ज का एमोलेड डिस्प्ले अच्छा वाला है, कर्व वाला है। आउटडोर की जो विजिबिलिटी है ये भी यार आपको निराश नहीं करने वाली है। बैटरी को भी छोटा नहीं किया गया, पांच हजार एम एच की है और आपका बिंदास एक दिन चल जाएगा। बॉक्स के अंदर जो चार्जर है वो है सड़सठ वाट का। ये फोन कुछ दिनों से काफी ज्यादा चर्चा में था अपने सॉफ्टवेयर की बदौलत, क्योंकि लोगों को ऐड देखने को मिल रहे थे। अपडेट आ चुका है, ऐड थोड़े से कम हुए हैं, लेकिन ब्लोटवेयर है, आपको थोड़ी सी यार मेहनत करनी पड़ेगी ब्लोटवेयर को डिलीट करने के लिए। और यहां पर जो इनहेंसमेंट वाला फीचर था भैया, अब वो भी सही हो चुका है। इसमें क्या अच्छा है क्या बुरा है फटाफट आप पढ़ लो। कुछ लोग ये भी कहेंगे कि यार ये जो फोन है इसको चौथे नंबर में होना चाहिए, जहां पर था Realme का G T Neo three T। वैसे आप यार इधर उधर कर सकते हैं, Realme का G T Neo three T पहले लॉन्च हुआ था और ये जो फोन है ये नया वाला है। अब चलते हैं दो नंबर के फोन की तरफ और यहां पर है iQOO Neo six. वैसे इस फोन को चाहे आप दो नंबर में रखिएगा चाहे एक नंबर में रखिएगा। यहां पर जो प्रोसेसर है वो है स्नैपड्रैगन का एट सेवेंटी। जब मैं Realme G T Neo three T की बात कर रहा था ना, इस प्रोसेसर में काफी ज्यादा प्रकाश डाला था, तो प्रोसेसर अच्छा वाला है। पच्चीस हजार रुपए के ब्रैकेट को देखते हुए डिजाइन भी अच्छा है। आगे वाला जो डिस्प्ले है ये वन ट्वेंटी हर्ट्ज का एमोलेड डिस्प्ले भी आपको कमाल का लगेगा। देखने में फोन काफी सुंदर है। मेरे पास जो कलर है ये कलर मुझे यार अच्छा लगता है। पीछे की तरफ चौसठ मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा, अल्ट्रा वाइड वाले सेंसर को गोल नहीं किया गया है। फोटो भी आपको यार अच्छी लग जाएगी। जो आईकू का नियो सेवन है वहां पर तो अल्ट्रा वाइड वाला सेंसर है नहीं, और उस फोन का जो प्राइस है वो इस फोन से ज्यादा है। चार हजार सात सौ एम एच की बैटरी है, बॉक्स के अंदर अस्सी वॉट का चार्जर है जो आपके फोन को फटाफट चार्ज कर देगा। यू आई में भी कोई भी बग्स नहीं है। मैं आपको दिखा देता हूं प्रोज एंड कॉन्स। अब चलते हैं नंबर वन फोन की तरफ। यहां पर है पोको का एक्स फाइव प्रो। यहां पर अच्छी बात यह है किसी भी कॉल को आप रिकॉर्ड कर सकते हैं, मतलब गूगल का डायलर नहीं है। एक चीज मैं आपको खुला बोलना चाहूंगा, इस फोन का जो कैमरा है एक सौ आठ मेगापिक्सल का, ये आपको बहुत ही अच्छी वाली फोटो दे देगा भाई। काफी बिंदास फोटो है, डिटेल उटेल की कोई भी कमी नहीं है। बैक का जो डिजाइन है ये अपनी अपनी पसंद है, किसी को अच्छा लगेगा, कोई कहेगा यार अब डिजाइन में भी ब्रांड को काम करना चाहिए। लेकिन आगे की तरफ वन ट्वेंटी हर्ट्ज का एमोलेड डिस्प्ले है। डिस्प्ले की जो आउटडोर की ब्राइटनेस है वो है तेरह सौ निट्स की। देखने में धूप में आपको जरा सा भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। बहुत ही बड़ी वाली बैटरी है पांच हजार एम एच की। बॉक्स के अंदर सड़सठ वॉट का चार्जर है जो आपके फोन को यार अच्छी तरीके से जल्दी से चार्ज कर देगा। और यहां पर जो प्रोसेसर है वो है स्नैपड्रैगन का सेवन सेवेंटी एट जी। ये जो प्रोसेसर है ये नया वाला तो नहीं है लेकिन स्टेबल है। मुझे पता है यू आई थोड़ा सा हरा भरा वाला है। क्या प्रोज है क्या कॉन्स है इस फोन के, अब आप पढ़ो। मेरे हिसाब से पोको के एक्स फाइव प्रो में कोई भी बहुत बड़ी वाली कमी नहीं है। आपको क्या लगता है पोको का एक्स फाइव प्रो कैसा डिवाइस है? अभी भी आपके दिमाग में कोई भी डाउट है, कोई और फोन को आप ऐड कराना चाहते हैं हमारी लिस्ट में, नीचे कमेंट करके बता दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।